भारती जन्ता पार्टी जो है आप अगर इतियाद उठाएं किसी भी चुनाओगा तो जितनी भी रिजर्व सीट होती है वहाँ सबसे जाद है जो बेनिफिट मिलता है वह भारती जन्ता पार्टी को मिलता है चंशेकर हरा सकते हैं बीजेपी को और एक हफ़ते पहले वोड़ शिप्टिंग बड़ी तेजी से चंशेकर की तरफ हुआ कि यहां से शायद उन्हें सपासे टिकेट मिल जाए गटबंदन से लेकिन ऐसा हो ना सका समीकर का बिन्यास इसकदर बैठ रहा है जिसमें चंशेकर रावन की बहुत मजबूत लड़ाई से भाजपा वास्तों में एज़ पर है लाब की कौन में खड़ी है लोकसभा चुनाव संपन हो चुके हैं और सबकी नजरे अब इस बात पर ठीकी है कि पश्री मुत्रप्रदेश की महत्मुर सीटों में शुमार नगीना लोकसभा पहले ही तैu कर लिया था और वहीं जो नजरे डिकी हैं हैं दंगीना में क्या होने जा रहा है बिल्कुल सबकी निगाहे टिकी हैं नगीना पे क्योंकि वहाँ कुछ ऐसा हुआ जिसने वहाँ नई चर्चाव को और चोकाने वाली खबर का इंजार सब कर रहे हैं हुआ ये कि वहाँ पर चंद्रशेखर आजाद चंद्रशेखर रावन की एंट्री होने से चुनाव बहुत रोचक हो गया जज़ा आपको मालिव में वहाँ पर दलित और मुस्लिम बाहुलिय सीट है शुरू में जब चुनाव शुरू हुआ तो लगा के चंद्रशेखर क्या कर पाएंगे वोट कटर साबित होंगे थोड़े बहुत जिवा मिल जाएंगे उनकी सब अब राजनेतिक ताकत देखी थी तो थोड़ी सी ताकत दिखाई थी खतोली उप्चुनाव में जहां पर यह माना गया क्योंकि बस पाउप्चुनाव नहीं लड़ती है तो उस समय रालोध ने वो विधानसभा का उप्चुनाव जीत लिया था और यह माना गया कि चंद् परणपुर थी या फिर नगीना थी तो नगीना के लिए बहुत दिनों से प्रतिक्षा रद थे कि यहां से शायद उन्हें सपासे टिकेट मिल जाए गडबंदन से लेकिन ऐसा हो ना सका वहां पर भार्तिजंता पार्टी ने उन्हों ने मनुश कुमार पर दाव लगाया टो शुरूआ धीरे धीरे तो सब कहने लेङए ड़े हैं क्या होगा समाजवादी पार्टी और भार्तियंता पार्टी में टक्कर हैं लेकिन धीरे धीरे जब वहां से सूचना मिलने लगी तो वह सूचना ऐसी थी कि चंटशेखर राजात ना जाने क्या करदें और यह जब केवल युवा दलित बलकि मुस्लिमों का भी समर्थन मिलता हुआ दिखाई दिया तो लोगों में जब तिकोणिया लड़ाई हो गई तो जो वोटों का का और मुस्लिमों का एकठे प्रें मिला है उन्हें मुझे मुझे लगता है चंद करिशमा करने में कामधाब सकते हैं और स्था शूकला जी अपके नाज़री में क्या है कि अपनी चीज़ें प्रवान चेहरा है उनको प्रवांचल तोग लोग जानते हैं यह उनकी बहुत खास उपलब दिया जीत हार का समीक नगीना प्रतिस्था का विश्य चंसेखर के लिए विश्ले बनी है कभी कुछ पिछले दिनों वह जहन चोधरी से एक प्रकार से वैचारिक विद्रों करके इस तरफ आए और वह बहुत लंबे समय से नगीना में तयारी कर रहे थे जब उनके लिए इंडिग अपने दरवाजे नहीं खोले तो उन्हों अपने आप लड़ने का प्रयास किया और बहुत मजबूत लड़े हैं लेकिन यह जो सरकार रहे थे अभी इस बात में देखू की वजह से भाजपा के लिए दरवाजे खुलते नहीं जराएंगे भाजपा किस्ति मजबूत में जराएंगे मतला जिस तरीके से तीन बार के विधाय केन है टूर से ओमकुमार आपको लग रहा उनका पलड़ा भारी है बिल्कुल समीकरन कुछ समीकरन का विन्यास इसकदर बैठ रहा है जिसमें चंसेकर रामण की बहुत मजबूत लड़ाई से भाजपा वास्तों में एजपर है लाब की कौन में खड़ी है इस प्रकार कहा जा सकता है ओमकुमार का अपना अनुभो भी बहुत ज्यादा है पहले बस्पा में थे बाज में 2017 मेरे ख्याल से भाजप कारों कि आपको क्या लग रहा है नगीना के समय कर रहे हैं कुछ कमाल कर देंगे कोई कह रहा है कि समाजवादी पार्टी की साइकल जो है मनोज कुमार उन्होंने बहुत मजबूती से चलाई है कोई कह रहा है कि बीजेपी वहाँ पर बिन करेगी असलमें पश्चमे उत्तर तर्क लेखराजाद और रावणट की बात आपने कहीं है ऊभर रहे हैं यह नेता है कि अवह भी उसस्तिति में नहीं है कि लोगों तक उनकी बात करतेना है जो भी बात करते हैं करते हैं और मुझे नहीं लगता कि संगठन के मामले में वो जो दूसरी राजनेटिक पार्टियां उनके सामने वो कहीं टिक पाएंगे तो फिलाल क्या लगते हैं वहां के नतीजे नतीजे अभी बीजेपी और इन दोनों में ही रहेगा जगडा तो लेकिन चांसी इस बात करेंगे कि सपा को टकर में नहीं मान दें सपा है सपा है लेकिन अभी महां जो महां का इस्टिती है उसको देखते वह लगता है कि वह दूसरे या तीसरे स्थान पर ही आएगी अच्छा दूसरे तीरा रविंदर राणा जी आपको भी देखा था मैंने नगीना गए थे बहुत आपने वहां पर कवरीज भी किया है क्या महां की मतलब क्या लगा जनता के मन में क्या चीज़े आपको लगी कि चीज़े बदलेंगी या फिर वही वह लिए रही देखिए पूरे पश्ची में उपतर परदेश में मुसलिम वोटर्स का जो रुजान है वो समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस के गटबदन की तरफ रहा है केंडिडेट्स दोनों में से जहां जिसके रहे हूं अब प्रत्याशित ढंग से नगीना में यह हुआ कि एक हफते पहले से यह ट्रेंड चेंज हुआ वहां पे पूरा एलेक्शन का पेस चेंज होना शुरू हो गया एक हफते पहले एक हफते पहले तक चंशेकर वहां बहुत सीन में नहीं थे समाजवादी पार्टी के जो केंडिडेट हैं उनके और बीजेपी के केंडिडेट के बीच में फाइट थी सबका यही आकलन था लोगों का भी यही कहना था मुस्लिम्स ने बड़ी तेजी से यह कहना शुरू किया कि हम चंशेकर को आजवाना चाहते हैं इस बार और उनको लगा कि युवा दलितों का जो रुजहान है वो चंशेकर की तरफ है चुकि मुस्लिम्स यह चाते थे यह देख रहे थे वो कि किस के पास ऐसा बेस वोट जादा है जो बीजेपी को हरा सके तो उनको लगा नो डाउट लोग प्रेता में चंशेकर माँ जितने भी केंडिडेट फाइट कर रहे हैं उन सब से आगे हैं युवा चेरा हैं तमाम आंदोलों में शामिल रहे हैं दलित मुव्मेंट का बड़ा चेरा हैं और ना केवल पश्ची में उत्तर प्रदेश में वलकि नेशनल लिवल पर उनकी एक पैचान है जो बाकी किसी केंडिडेट की वहां के नहीं है तो मुस्लिम्स को ये लगा कि ये चंशेकर हरा सकते हैं बीजेपी को और एक हफते पहले वोट शिफ्टिंग बड़ी तेजी से चंशेकर की तरफ हुआ लेकिन इसके अपने खत्रे होते हैं मैंने कई बार ये देखा कि इलेक्शन्स में जब लास्ट मुव्मेंट में वोट शिफ्टिंग होती है बड़े पैमाने पे तो उसमें डाउट्स होते हैं कुछ कितना गया पर 50 पर सेंट चला गया बहुत सारे वोटर्स कंफूजन में आ जाते हैं कि चंशेकर हरा भी रहें कि नहीं हरा रहें चुकि पूरा ओवरॉल पूरा देख रहे हैं पूरे वेस्टन यूपी में सीन वही है कि मुसलिम्स गटबंदन के इंडिया गटबंदन के परत्याशी की तरफ जा रहे हैं तो वहां वो ये भरोसा जमाना और वो पूरी तरह से शिफ्ट हो जाना ये बड़ा रिस्क वाला काम था जोखिम वाला काम था मैंने इसको बारीक से देखा इस पर काफी पैनी निगा मैंने रखी कि कितना होता है मुझे लगता है बड़ी संख्या में हुआ है और दलितों का वोट तो अच्छा चंशेकर को मिला ही है मैं ये मानता हूं कि वहां जंग 50-50 है चूकि एकदम कंफर्म तोर पर ये कहना जै अगरी मुस्लिम वोट है तो 6 लाख वोटर्स आखिर के 6 दिन में 90 शिफ्ट हो जाएंगे चंशेकर पर ये एक बड़ा सवाल है और निश्चित तोर पर अगर ऐसा हो जाता है उसमें से मोर देन 90 शिफ्ट हो जाता है तो चंशेकर की जीत बड़े मार्जिन वाली जीत होग यह तो चंशेकर जी जाएंगे चंशेकर जी जाएंगा अलग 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 दावें हैं सबके अलग एक आखड़ा अपना समझा रहे हैं आपके आखड़ों के हिसाब से क्या लग रहा है नगीनाकर देखिए जो वहां का आकलन अगर हम करें क्योंकि हम ना तो जोतिशी है न उसके नॉमिनेशन फाइल करने के कुछ दिन बाद वो कहीं पर टिक नहीं पा रहा था दूसरी तरफ चंद्रशेकर रावण ने वहां पर पिछले दो साल से लगातार मेहनत किये उस सीट पर और जनसंपर्क में रहे हैं लगातार काम कर रहे थे उस सीट पर उन्हें यह उम अगर अपने सिंबल पर लड़ेगा और वो कल कोई ऐसी बात होगी तो उसे जाने में कोई दलवदल कानून का सामना भी नहीं करना पड़ेगा तो उनके सामने प्रस्ताब रखाता कि आप एक काम करिए समाजवादी पार्टी के सिंबल पर लड़ लीजे तो वह इसके मुस्लिम से पूचिए कि किसको बोड़ देना चाहते हैं तो वह सीधे करता राहुल गांदी को तो सर जैसे कह रहे हैं कि नगीना में यह हो जाएगा आपके हिसाप से क्या है देखे नगीना सीट अपने चर्ची सीट हो गई इस लोग सुभा चुनाव में इससे पहले जब परतियाशी घोशित किया पूर अफसर को वाजबाने अपने दायक को तो उसमें इस्तिती ऐसी बन गई कि तब तक भी चर्चा में नहीं जब चंसेखर में वहां से नामांकन कर दिया और पहले से एलान कर दिया चुनाव लगने का हाला कि यह दो साल पुराना था लेंकि न अच्छा ने भी आए तक मुस्लीम के मुद्दों को लेके देश भर में आंदोलन हुए हैं चंसेकर उनमें सबसे अगरनी भूमी का निवात अबात अबात है जेल भी गया है दिली के मामलों में और जगा के लिए भी तो इसलिए कि मुस्लीम के लिए हाला कि इस बार पश् तो जहां तक मुझे वहां लोगों से बात हुई और जो लोगों का हम अपना आंक लगे उसमें मुस्लीमों का एक बड़ा हिस्सा मैं बड़ा हिस्सा काऊंगों कि पोल का साट-टर प्रसेंट एक तरफ जाने की उमीन हो तो वह मुझे लगता है वह चंसेकर के साथ और उसक भी उसको अपना माना तो दलितों का एक बड़ा हिस्सा महां जो है वह चंसेकरों जाता दिखाए दिखाए दिया इसके आंकड़े देखें तो लगड़क जो हैं साड़े 15-16 लाग मावद दाता है और उनमें से 46 परसेंट मुस्लीम और 21 परसेंट जो है वोटरों की बात कर है और लोगों ने बताया है तो उसका पड़ला वहां भारी है और इस्थिती जो है इसके साथ ही में कहूंगा कि दूसरा जो है वो बज़ेपी और वहां चंसेकर के बीच ददर आती है हाला कि समयवादी पार्टी भी घटबंदन के परतियाशी है तो कहीं नहीं कहीं कहीं क इसलिए तो इसलिए लगता है लेकिन चंसेकर और भाजबा में च्टिति संब्होना नजर आ रही है और तिर्कोनिया इस्तिती में जाए सपा कितना कमाल कर पाएगी वो मुझे बहुत कम नजर आता है कम नजर आए कर सपा कमाल पाएगे पुश्पेंद्र जी आप से एक चीज में समझना चाहूँगा बीजेपी और चंदर शेखर की टकर बता रहे हैं तमाम आप वरिश्ट ल जो हालात हुए हैं उससे ऐसे लगता है कि बस्पा वहां चौथे नंबर पर ना चली जाए जबकि 2019 में तो ग्रीश्चन थे लेकि तब आपको याद रखना होगा कि उसका सपा और आलोत के साथ गटबंदन था और दूसरे आकाशानंद को वहीं से लांच करना वहीं जाना यानि की बस्पा वाले ये समझ चुके थे वहां खत्रे की घंटी है और आप देखिए आकाशानंद के पूरे भाशन का जो लब लुबाब था उसमें निशाने पर चंद्रशेकर थे और उसका ये कहना था कि दलित युवाओं को ये ब्रमित करता है वो जेल चले जाएंग वड किया कि जो एज है वह भारती इंत्या पार्टी को है करिश्मत तब होता है अगर चंद्शेकर जीता करिश्मत तब होगा शुक्ला जी आप बता दिजिए सर्ड़ ने तो बिल्कुल क्या दिया आपकी नजर में दो सद्दों में कॉन जीत रहा नगीना कॉन जीत रहा ह उसको लोग विमर्ष मिलाई नहीं रहें वो सत्रा जातियां जो गहर याद हो जाती जो आप बताते हैं वह बहुत बड़ी संख्या में है वह जीत का कारण रखेले बन जाते हैं बाकी जैसा पुस्कुण जी ने कहा कि दली तोटों में बटवारा होता ही है वह होगा यह तीन कि चंसेकर आजाद यहां भावनात्मक जमीन बना चुके हैं लम्मे समय से और उनका बैयान इसलिए बड़ा तल्क माना गया राजनीतिक हिसाब से और बस्पा ने बड़ी चूखिये कि जो जमें जमाय संसत्य गिरीश चंद उनको उठा के बलंसर बेंज दिया इसका कारण कोई नहीं बता कर पाया कि इसके पीछे के वज़ा क्या रही होगी और भाजपा की जीत की बड़ी सीधी वज़ा है भाजपा का सांगटनिक धांचा अधबोध है बहुत मजबूत है इसके लावा इनके पास सिस्टार नेताओं का आवागमन खूब रहा है इसलिए जो इन नहीं होता हूं क्योंकि यह वहाँ पर OBC अगर सारे मिल जाएं और एक तरफ दलीत और मुस्लिम हो जाएं तो फिर OBC भारी नहीं पड़ते वहाँ पर दलीत और मुस्लिम शम्मिकरन जो है ज़्यादा भारी पड़ता है लेकिन इसकी समभावना फिर भी बहुत कम है कि सारे कि सारे एक जूट होके और चंशेकर के लिए चले गए हों यानि कि सपा जीरो हो जाएगी अगर ऐसा होता है तो फिर मैंने फिर वोई शब्द दो रहाऊंगा कि फिर तो ये करिश्मे जैसी बात होगी अन्यथा इस्थिकोनी में जब तीन जगे लडाई होगी तो लाब भार तो बस्पा ने पूरे पांच साल तक केबल ट्विट पर ही गेम खेलते रहे उसके बाद अपने वापस क्यों लिया इस पूरी राजनिती में एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है कि वापस क्यों लेना पड़ा अभी तक लोग यह देख रहे हैं कि उन्होंने कर्मांड जो है बस्पा की बीजेपी के हाथ में तो इस कारण से उन्होंने उसको वापस लिया तो आपके इसाब से सर क्या लग रहा है नगीनमे बीजेपी बीजेपी है रविंदर राना जी क्या है सब बीजेपी के पलड़ा भारी बता रहे हैं कि आख़ली ऐसे हैं कि ब ठोछ चोटा सेंपल होता हम पत्रकारों के पास को यासी सरुए जंसी कोई बड़ा इंफरेस्टुक्छा्टर हमारे पास नहीं है कि जिससे हम एक लाख लोगों के वीज सर्वे कर लें दो लाख लोगों के बीज कर लें तो एक चोड़ा सेंपल हम सब के पास है मुझे बात हो रही थी किसा आकाश आनंद आये थे वहां पर तो आकाश आनंद के भी उनके मामले लोक प्रियता के मामले में आकाश आनंद उनका कोई नुक्सान नहीं कर पाए चंशे करका तो दलीतों का बड़ा सेगमेंट उनके पास है दूसरा एंटी इंकंबेंसी वोट जो हर सीट पे होता है और इस बार अच्छी संख्या में है इस बार पिछले कुछ चनावों के मुकाबले आप दस लोगों से बात करेंगे अगर कहीं भी तो दस लोगों में कम से कम आपको हर छटा साथवा आदमी ऐसा मिल जाएगा सरकार से नराज है वो कहता है कि साब महंगाई है कोई कहता है कि साब अगनी वीर योजना से परेशान है कोई कहता है कि साब बहुत अनेंप्लॉइमेंट है कोई किसानों के मुद्दे गिनाता है कोई दलितों के समीधान के और आरक्षन के मुद्दे गिनाता है एक बात बहुत मैत्पून ह कि अगर जो तीसरे चरण से समिधान वाला जो मुद्दा है और आरक्षन बचाओ वाला जो मुद्दा जितना गरम हुआ है जितना हावी हुआ है अगर वो नगीना के वक्त में भी उतना ही गरम हो गया होता तो शायद इस बहस की जरूरती नहीं होती यह सैटल हो चुकी होती की पहले ही चंशेकर के पक्ष में लेकिन मुझे लगता है कि 50-50 मुकाबला है वहां पर बीजेपी को बहुत एज नहीं है मेरी नजर में मुकाबला बहुत कड़ा है दलित वोट मुस्लिम वोट और एंटी इंकंबेंसी का वोट जो वेस्टन यूपी की सारी सीटों पर बता रहे हैं तीन वर्ष पत्रकार कह रहें एक तरफ किलियर कह रहें 50-50 बता रहें देखिए ऐसा है कि मेरे पास कोई संजय तो बैठा हुआ नहीं है जो कुर्षेत्र का हाल बता दे अब भाई पुश्पेंद्र जी के पास संजय है तो वह उनको हाल बता रहे है कि इस वक अच्छित के आधार पर मेरा अपना वही है कि जो एज है वो चंदर शेखर आजात को है आप बता दिये सवाल आप से ले लेता हूं बिल्कुल एक कि लिए तस्वीर कि यह हो सकता है बस यह तो मैं बताऊंगा एक शब्द में बाद में उससे पहले मैं 2014 में लेके जा रहा ह साथ एक पक्षे जो है सारी सीटे भारत इंता पार्टी जीत गई थी जब 2019 आया तो दीवान की हल्की ना वो कम होगे मोहबत बदल गई तो उसमें जब सबस्पा वालों ने जब दूसरे तरफ से इश्क शुरू हुआ तो उसमें फोरम सीटे जो हैं तमाम सारणपूर से ल सबस्पाइक और एक तरफ तो वह ही है क्योंकि अपना वोट है अपना मजबूत वोट अपना संगर्ठन है और उनका अपना जो एक वोट बैंक है जिसको कहा जाता है जातिकत आधार पर राष्टवाद पर उसमें जहां जो है नंबर जो जो मुस्लिम द्रीट की बहुत ज उसमें बहुत कम बटवा रहा है तो वह एक बड़ा आधार के लिए ज्यादा बेहतर लग रहा है देखो परिणाम चार को आएगा लेकिन जो इस्तिती बनती है वह चंसेकर कहीं नहीं बीजेपी को घेरा है चक्रियों में घेरा हुआ है क्या करता हो निकल भाए यह बज गुंते हैं और जिन्होंने मद्दान के दिन का हाल मुझे बताया था और मेरा मन बदला था मुझे भी शुरुवात में लग रहा था कि चंशेकर क्या कर पाएंगे वोट कटवा होंगे सिर्फ लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे चुनावा आगे बढ़ा तो उन रिपोर्टर कहा कि हो कुछ भी सकता है और लेकिन फिर भी मैं उसके जीतने को मैं करिश्मा ही मानूंगा मैं उससे कोई पूर्व निदारीत नहीं कह रहा किसा वो तैय है और वो जी जाएगे नहीं तो बस एक ही चीज है कि बस्पा वहां चौथे स्थान पर किसक जाएगी आप उन्हों सब्सक्राइब को जोट्सी कोई बात ने जोट्सी की कोई एक भविष्ट बाड़ी पूरे अखिल ब्रामान में सच हुई हो तो मुझे बता दी हमें तो नहीं लगता मैं तो जोती या संजे को एक आप प्रामाडिक व्यक्ति मान सकते हैं अगर महाभारत को आप एतिहासिक एक धरवार या विरासत मानते हैं तो आपने क्या पूछा था वो कह रहा है कि उन्होंने पता दिया क्या दें माँ बविष्य वक्ता तो नहीं वह कह रहा है कि चंशेख्रा में क्या है हमें जब सपा और बस्पा पूरी ताकत से 2019 में लड़ी और वो तब कहीं नहीं जीत प है कि उसका जो मजबूत को रोटर है वो उसके साथ फिर भी एक अच्छे अंसों में जाएगा और भाजपा के लिए जीत का रास्ता वहीं से बनता जाला जाएगा अपसे मुझे आप बता दिए सब लोगों की अपनी बात है वो कहना है मेरे पास संजय नहीं वो कहना है कि यहां पर कोई नहीं है कि जो कुछ भी होगा वो चार्ज उनको ही सामने आएगा तो यह कहना गलत होगा कि उसके पास संजय है वो है लेकिन चुकि हम लोग इस व्यवसाइब से जुड़े हो है तो हम लोग की प्रतेक लोगों से या उन लोग को जो पूरे समाज का प्रतिन क्या होगा तो वो जो बाचीत है उसी साफ से बीजेपी है और जो बात अभी दलित समाज की हो रही है दलित आपस में बट रहा है नो डाउट तो फिर मैं दुबारे से इस बात को दोहरा हूंगा कि प्रश्चमित पूर्तरप्रदेश की सभी सीटों पर ना सिर्फ नगीना अगर चंशेकर यह मान रहे हैं कि रहा बहुत अच्छे से फायट कर रहे हैं तो डिपेंड यह नहीं करेगा कि केवल दलित वोट के वहाप पर वह अपने जीत दर्श कर लेंगे डिपेंड यह करेगा कि मुस्लिम वोटर किस साइड में जा रहा है मुशलिम कि दह जा रहा है? मुशलिम सिर्फ महां तो बीजेपी Κो हरा सकते है। ऐखेले पहले नगीना में यह चेंज हुआ पूरा कंसेप्ट। मैंने आपको बताए कि 6 लाख के करीब मुसलिम्स वहां पे हैं और एक हफ्षे पेले यह मैसेज कनवे हो गया मुस्लिम्स को कि वह यह देखो कौन हरा सकता है बीजेपी को तो उन्हें लगा कि जो समाजवादी पार्टी के यह हर जिले के नोजवान शामिल हैं दूसरा दलितों में एक फिलिंग थी कही ना कहीं कि जो जिस बात को मोदी जी ने कहा जब संसत चल रही थी चुनाव से ठीक पहले उन्होंने कहा कि बड़ा मेंडेट चाहिए इस बार कुछ बड़े काम करने हैं और 400 पार का नारा दिया उन्होंने तो हम देख रहे हैं कि तीसरे चरण से तो वह पूरी तरह से यह मैसे चला गया कि सब्समिधान बदलने जा रहे हैं और एक्षन खतम करने जा रहे हैं यह फिलिंग पड़े लिखे दलितों के बेटों में बेटियों में पहले से थी इसलिए उनको लगा कि चंश है वहां दो ही व्यक्ति टकर दे सकते थे भारतियों जनता पार्टी को और यह तो मायावती और यह चंद्रशेखर चुकि मुसलिमों में यह भावना है कि मायावती जी भाजपा के प्रति सौफ्ट कॉर्णर रखती हैं और यह जीतने के बाद में उदर की तरफ चली जाए तो इस स्थिति में वह चंद्रशेखर आजात को उन्होंने बेटर केंडिडिट माना अपने लिए और दूसरी एक और बात है कि 2014 और 2019 की तुलना में दुजार चौबिस अलग तरह का चुनाब है 2014 विकास का चुनाब्त था फंदरलाक रुपे का चुनाब्त हमा का राश्त्र चुनाब था दूजार चौबिस में राम लेहर भी नहीं है राम लेहर नहीं है बिल्कुल ये बास सही है कि राम लेहर की जो उमीद भारती जन्ता पार्टी को थी वो कहीं आपको फिल्ड में नदर नहीं आ रही है लोग के चेरे से बाच्चीज से इमोशन से सब मालू हो जाती है और जो आप भी एक दूसरी बात भी जो सभी साथिसाब ने पूछी चंसेखर वाली चंसेखर फाइट में हैं यह को नगरपाली का चुनाओ नहीं है यह लोग सभा का चुनाओ है पहले चुनाओ में वहां जाके उतर रहे हैं जो सिद्धा संस चंसेखर वहां के बहुत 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 शुक्रिया तो देखें तमाम मेहमानों से बात की और पत्रकारों का एकजिट भूल भी हमने आपको सुनवाया ज्यादा तर वरिष्ट पत्रकार हैं वह सीधा कहने हैं कि बीजेपी का पलड़ा भारी है जबकि कुछ पत्रक पत्रकारों का कहना है कि चंद्रशेखर जो बड़ा कमाल है वो बड़ा कमाल कर सकते हैं इसमें कोई दोराई नहीं है और मुकाबला आमने सामने का है टक्कर आमने सामने की इसलिए कुछ भी हो सकता है हाला कि जो फाइनल नतीजे हैं वह 4 जून को तस्वीर साफ होगे लेक पीना!